बांगलदेश में हिंदू की जनसंख्या लगातार घट रही है बड़ोसी देश बांगलदेश में हिंदू अल्प संख्यकों के खिलाफ हो रही हिंसा के बार अब हिंदू की घट्ती जनसंख्या की खबरे भी आने लगी है प्रिटिश काल में पाकिस्तान से अलग होने और मौजुदा वक्त में हिंदू की जनसंख्या के आकड़ों में काफी अंतर दिखाई पड़ता है अपनी इस रिपोर्ट के जरीय हम आपको बताएंगे बांगलादेश में 1971 से पहले हिंदू जनसंख्या कितनी थी और अब कितनी है बीते 50 वर्षों में भारत में बांगलादेशी गुस्पैट कितनी बढ़ गई है और मौजुदा स्थिती क्या है भारत की मदद से 1971 में नए देश के रूप में जनम लेने के बाद बांगलादेश के नए देश के रूप में भरने के दोराद 1974 में पहली बाद जनगर्ना कराई गई तब देश की कुल जनसंख्या का 13.5% हिस्था हिंदू जनसंख्या का था लेटेस 2011 की जनगर्णा में कुल जनसंख्या में हिंदू धर्म की जनसंख्या गिरकर 8.5% पर आगई थी। हिंदू ही नहीं बलकि यहां रहने वाले इसाई, बॉन और अन्य धर्मों की लोगों की जनसंख्या में खासी गिरावट आई है। बांगलादेश में घटी हिंदू जनसंख्या और बढ़ती मुस्लिमों की संख्या का अंडाजा इन आकड़ों से लगाया जा सकता है। 1961 में मुस्लिम की संख्या बढ़कर 80.4 और हिंदू की संख्या घटकर 18.5 प्रतीशत परागई। और 0.9.3 प्रितिशत हिंदू, जबकि 2011 में मुस्लिफ 90 प्रितिशत थे और हिंदू के संख्या 0.8.5 प्रितिशत पर रहे गई है। पाकिस्तान से बांगलादेश के बटवारे के वक्त बहां के हिंदू को सबसे अधित पीड़ा जेननी बड़ी थी। इस दोरान बड़ी संख्या में हिंदू का कक्लियाम किया गया और काफी हिंदू सीमा पार कर भारत में शरण लेने को भी मजबूर हुए। एक बड़ी संख्या में हिंदू का धर्म परिवर्तन करवाये गया, जिस वजह से आज हिंदू की जन संख्या कम है। झाल झाल